नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education द्वारा बनाया Mock Questions for Prelims 2021 में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। 9 मार्च 2021 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्या-क्या है देख लेते हैं। आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर भी बन सकते हो ज्वाइन बटन दबा के। Question number 1. Recently, the Delhi High Court has set up a special committee to provide treatment and therapy options to patients suffering from rare diseases. Consider the following statements regarding rare diseases which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। I hope आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option C, 2 and 3 only, statement 1 गलत है। तो दोस्तों न्यूज आया था, दिल्ली हाई कोर्ट ने एक कमिटी सेटअप किया है, किसके लिए? To find a time bound solution on ways to provide treatment and therapy options to patients suffering from rare diseases. इसके लिए रेयर डिसीजेस क्या है समझना होगा। देखो दोस्तों, रेयर डिसीजेस क्या है, इसको ऑर्फन डिसीज भी बोलते हैं। Is any disease that affects a small percentage of population. देखो दोस्तों, आपने कई बार सुना होगा कि कुछ डिसीजेस जो है जब किसी को होता है तो डॉक्टर्स बोलते हैं ये ऐसा डिसीज है जो लाखों में एक बंदे को होता है, कभी 10 लाख में से एक बंदे को होता है। इस तरह के जो डिसीजेस है ना, जो very small percentage of population को अफेक्ट करता है, इसको बोलते हैं रेयर डिसीज, राइट। अब देखो, दिल्ली हाई कोर्ट ने एक कमेटी सेटअप किया ये रेयर डिसीज से बचने के लिए या जिसको भी होता है उसको कुछ हेल्प करने के लिए क्या-क्या हो सकता है गवर्नमेंट की तरफ से, इसी बारे में स्टडी करने के लिए दिल्ली हाई कोर्ट ने एक स्पेशल कमेटी को फॉर्म किया है, इसलिए न्यूज में आया। अब देखो दोस्तों, ये जो रेयर डिसीज है ना, ये मैक्सिमम जेनेटिक होता है, हेरिडिटरी बोल सकते हो। अगर फैमिली में किसी को होना तो उसके नेक्स्ट जनरेशन में भी होने का चांसेस है। और जब किसी को इस तरह की रेयर डिसीज होता है ना, तो वो उनके पूरी लाइफ में एक बर्डन बनकर रहता है। अब देखो, इंडिया में मोस्ट कॉमन रेयर डिसीजेस कौन-कौन सा है? Haemophilia, thalassaemia, sickle cell anaemia, primary immunodeficiency in children, autoimmune diseases, lysosomal storage disorders such as Pompe disease, Hirschsprung disease, Gaucher's disease, cystic fibrosis, sorry fibrosis, hemang-, hemangiomas and certain forms of muscular dystrophies. मेरा प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकता है, पर दोस्तों ये जितने भी डिसीजेस लिखा है ना, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, हो सकता है कहीं एग्जामिनेशन में पूछा जाए, इतना डीपली कहीं कभी पूछेगा नहीं क्योंकि काफ़ी मेडिकल टर्म्स है, फिर भी मैंने आपके इन्फॉर्मेशन के लिए बता दिया। ये सब जो है रेयर डिसीजेस की कैटेगरी में है। अब देखो, इसमें जो थैलेसीमिया है is an inherited blood disorder that causes your body to have less hemoglobin than normal. Thalassemia भी एक रेयर डिसीज है, मैक्सिमम लोगों को होता नहीं है, लाखों में से या हजारों में से एक बंदे को होता है। ये भी एक जेनेटिकली, जेनेटिक डिसऑर्डर आप बोल सकते हो। हीमोग्लोबिन का जो कंटेंट है ब्लड के अंदर, वो जिनको ये थैलेसीमिया होता है उसमें कम रहता है। हीमोग्लो-, हीमोग्लोबिन कम रहने से हमारा जो रेड ब्लड सेल्स है वो ऑक्सीजन कैरी नहीं कर पाते हैं, ठीक है।
अब देखो ये जो रेयर डिसीज से बचने के लिए या इसी फील्ड में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से एक पॉलिसी है, क्या है, एक national policy on rare diseases करके। इसके हिसाब से 15 लाख की असिस्टेंस दिया जाएगा जो पेशेंट्स को जो रेयर डिसीजेस से सफर करते हैं। अब देखो दोस्तों, रेयर डिसीजेस जो होता है, अगर वो कोई अपर मिडिल क्लास या अपर क्लास होने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर गरीबों में अगर ऐसा कोई डिसीज होने से बहुत प्रॉब्लम होते हैं उनको, क्योंकि बहुत पैसे खर्च हो जाते हैं। रिसेंटली केस आया था, एक बंदा था नॉर्थ इंडिया का ही था, उनके बच्चे को ऐसा कोई रेयर डिसीज था और उनको अगर जीवित रखना है तो साल में 1 करोड़ की खर्चा था। तो इस तरह के प्रॉब्लम्स होता है, इसलिए गवर्नमेंट इस तरह की पॉलिसीज लेके आते हैं। देखो, पर ये पॉलिसी के हिसाब से क्या है, 15 लाख की असिस्टेंस देते हैं, पर इसमें क्राइटेरिया है that require a one time curative treatment under the Rashtriya Arogya Nidhi scheme. One time curative treatment है, ठीक है, पूरे लाइफ के लिए नहीं। अगर वन टाइम क्यूरेटिव ट्रीटमेंट 15 लाख खर्च करने से ठीक हो जाते हैं तो गवर्नमेंट वो प्रोवाइड करते हैं। Treatment will be limited to the beneficiaries of Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. अब प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के बारे में पहले भी आपको मैंने बताया है, आप इसके जो बेनिफिशरीज है ना उन्हीं को मिलेगा। अब देखो, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में हर सिटीजन तो नहीं है, इसमें भी कुछ क्राइटेरिया है, राइट। अब उसमें मैं नहीं जा रहा हूं दोस्तों। अब हमारे स्टेटमेंट्स देखिए। Statement 1, rare diseases particularly impact old people causing 35% of deaths after 70 years of age. ये दोस्तों गलत है, मैंने एक्सप्लेनेशन में बोला नहीं, पर देखो रेयर डिसीजेस मैक्सिमम इफेक्ट होता है बच्चों में जो 1 साल से नीचे होता है, ठीक है। मतलब 35% ऑफ डेथ आप इंडिया में देखोगे ना, वो 1 साल से नीचे जो बच्चे होते हैं, बिल्कुल बच्चे होते हैं, उन्हीं को होता है। तो ये जो लिखा है स्टेटमेंट्स ये गलत है। सेकंड क्या है, national policy on rare diseases provide financial support of 15 lakhs, ये मैंने बता दिया आपको। और ये कौन सा स्कीम के अंदर आएगा, राष्ट्रीय आरोग्य निधि स्कीम, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। तीसरा क्या है, thalassemia is one of the most common rare diseases recorded in India, ये भी सही है। थैलेसेमिया एक ब्लड डिसऑर्डर है, ठीक है। तो answer is option C, 2 and 3 only. Question number 2, recently PM Modi inaugurated Maitri Setu between India and Bangladesh. Consider the following statements regarding it, which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। आई होप आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option C, 2 and 3 only. तो स्टेटमेंट 1 गलत है। देखो दोस्तों, ये न्यूज सुबह हर्षिता ने कवर किया था, मैत्री सेतु ये क्या है, एक ब्रिज है जो त्रिपुरा स्टेट ऑफ इंडिया और बांग्लादेश को कनेक्ट करेगा। ये फेनी रिवर के ऊपर है, ठीक है। फेनी रिवर एक ट्रांस बाउंड्री रिवर है जो इंडिया और बांग्लादेश में बहती है। एंड ये जो ब्रिज का नाम दिया है Maitri Setu, to symbolise growing bilateral relations and friendly ties between India and Bangladesh, right. India and Bangladesh के दोस्ती के नाम पे ऐसा एक नाम रखा है मैत्री सेतु। आपको पता है इंडिया बांग्लादेश का जो इंटरनेशनल रिलेशंस है काफ़ी अच्छा है कुछ दिनों से या कुछ सालों से। The bridge spanning 1.9 kilometers joins Sabroom in India with Ramgarh in Bangladesh.
देखो इंडिया का सबरूम है, उसको बांग्लादेश से कनेक्ट करते हैं। तो इंडिया का कौन सा स्टेट है वैसे? त्रिपुरा, राइट। अब देखो national highways and infrastructure development development corporation limited has helmed the construction. तो ये जो प्रोजेक्ट है, ये जो मैत्री सेतु ब्रिज का कंस्ट्रक्शन का पूरा देखभाल किया था national highways and infrastructure development corporation limited. ये हमारा जो एनएचएआई है, national highways authority of India का है, या आप बोलो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ही एक एजेंसी है जो एनएचएआई के नीचे आता है, national highways and infrastructure development corporation, right. तो कहीं इसके बारे में भी क्वेश्चन पूछा जाए आपसे तो बता देना, national highways and infrastructure development corporation 100% government owned एक कंपनी है, एक कॉर्पोरेशन है जो NHAI national highways authority of India के अंडर आता है, राइट। पूरा प्रोजेक्ट कॉस्ट था 133 करोड़। अब देखो और एक कुछ लिखा है मैंने, बांग्लादेश कौन कौन सा इंडियन स्टेट से अपना बॉर्डर शेयर करता है। देखो वेस्ट बंगाल, आसाम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम। इसमें सबसे ज्यादा आपको पता ही होगा वेस्ट बंगाल के साथ है। अब देखो हमारा स्टेटमेंट, स्टेटमेंट 1 क्या कर रहा है, bridge has built over Feni river which flows between Indian boundary in Meghalaya and Bangladesh. ये दोस्तों गलत है क्योंकि त्रिपुरा होना चाहिए, ये जो ब्रिज है त्रिपुरा एंड बांग्लादेश से कनेक्ट करता है। 5 Indian state shares boundary with Bangladesh, बिल्कुल सही। National highways and infrastructure development corporation limited has helmed the construction of bridge, बिल्कुल सही। मैंने बता दिया national highways and infrastructure development corporation के बारे में भी आपको इंपॉर्टेंट है। तो answer is option C, 2 and 3 only. Question number 3, The Ministry of Agriculture and Farmers Welfare has signed a memorandum of understanding with the Central Silk Board on a convergence model for the implementation of agroforestry in the silk sector under the ongoing submission on agroforestry scheme. Consider the following statements which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए। आई होप आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option D, all are correct. तीनों स्टेटमेंट सही है। तो दोस्तों ये न्यूज़ जो है हर्षित सर ने सुबह डेली न्यूज़ में कवर किया था, इसलिए मैं ज़्यादा डीप नहीं जाऊंगा। बेसिकली एक एमओयू साइन हुआ है किसके बीच में, ministry of agriculture and farmers welfare और सेंट्रल सिल्क बोर्ड के बीच में। किसके लिए? Agro forestry in silk sector under the ongoing submission of agro forestry scheme को इंप्लीमेंट करने के लिए। तो बेसिकली आप यही समझ लो, ये एमओयू से जितने भी फार्मर्स अपने इंडिया में सेरीकल्चर को टेकअप करते हैं उनको इंसेंटिव्स मिलेगा, ठीक है, और हमारा make in India, make for the world mission सबको हेल्प करेगा आगे बढ़ाने में। अब देखो दोस्तों सेरीकल्चर क्या है? सेरीकल्चर है जो production of silk and rearing of silk worms, इससे रिलेटेड है। आप देखो दोस्तों, आपको पता होगा सिल्क कैसे प्रोड्यूस होता है। सिल्क प्रोड्यूस होता है सिल्क वर्म से। सिल्क वर्म क्या है? एक टाइप का वर्म है, व्हाइट कलर का रहता है, इसको पालते हैं। सिल्क वर्म खाते हैं मलबरी लीव्स। मलबरी मतलब एक टाइप का फ्रूट है दोस्तों, बहुत टेस्टी रहता है, आप लोग खाए होंगे मलबरी। मलबरी फ्रूट है, जिस प्लांट में होता है उसको मलबरी प्लांट बोलते हैं, उसी के पत्ते खाते हैं सिल्क वर्म्स। तो जितने भी सेरीकल्चर करते हैं ना फार्मर्स, वो मलबरी ट्रीज में या मलबरी प्लांट्स में सिल्क वर्म्स को पालते हैं। जब सिल्क वर्म्स बड़ा हो जाते हैं उसको कलेक्ट करके उसी से सिल्क बनता बनाता है, राइट।
अब क्या है, ये जो sub mission on agro forestry scheme है ना दोस्तों, ये आता है national mission for sustainable agriculture में, राइट। अब आप पूछोगे national mission for sustainable agriculture क्या है? ये one of the eight missions under the national action plan on climate change में से। आप national action plan on climate change क्या है? देखो दोस्तों, कई सारे इंटरनेशनल क्लाइमेट एग्रीमेंट्स हमने साइन किया है, जैसे कि पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड है कि नहीं, और यूनाइटेड नेशंस का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स भी है जिसमें हमें क्लाइमेट को कंट्रोल करना है। और पेरिस अकॉर्ड में से क्या है, हमारी जो टेम्परेचर है उसको दो डिग्री से कम रखना है, अब मतलब टेम्परेचर इंक्रीज को। अब देखो दोस्तों, ये जो national mission for sustainable agriculture क्या करता है, it seeks to address issues regarding sustainable agriculture in context of risk associated with climate change. तो बेसिकली सस्टेनेबल एग्रीकल्चर को प्रमोट करना है, मतलब है जितने भी रिसोर्सेज हम एक्सप्लोइट करते हैं उसको सस्टेनेबली यूज करो, आगे वाले जनरेशन को भी यूज करना है, ऐसा नहीं पूरी वाटर रिसोर्सेज को खत्म करो, सब सस्टेनेबली केयरफुली यूज करना है। It has been formulated for enhancing agricultural productivity, especially in rainfed areas, focusing on the integrated farming, water use efficiency, soil health management, synergizing resource conservation. तो बेसिकली सस्टेनेबल यूज की बात हो रही है इधर, जितने भी रिसोर्सेज के एक्सप्लोइटेशन होता है, चाहे वो एग्रीकल्चर के लिए भी हो, वो सस्टेनेबली करना है, केयरफुली करना है, ठीक है। अब सेंट्रल सिल्क बोर्ड के बारे में, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, 1948 में एस्टैब्लिश हुआ था by an act of parliament. Statutory body का मतलब क्या होता है, जो एग्जीक्यूटिव एक्शन से क्रिएट होता है, ठीक है। मतलब कोई भी गवर्नमेंट चाहे तो कोई भी एक स्पेशल पर्पस बॉडी बना सकता है, एक पार्लियामेंट में एक लॉ या एक एक्ट पास करते हैं इसी के लिए, इसी को बोलते हैं स्टैट्यूटरी बॉडी। मतलब जो स्टैट्यूट्स में लिखते हैं इसके बारे में, स्टैट्यूट आपको पता ही होगा, पॉलिटी में आपको पढ़ाया है। आप देखो ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स के अंडर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, और इसका हेडक्वार्टर है बैंगलोर। ये भी इंपॉर्टेंट है, सेंट्रल सिल्क बोर्ड का हेडक्वार्टर बैंगलोर में है। अब हमारा स्टेटमेंट्स देख लीजिए। देखो, Department of Agriculture Cooperation Farmers Welfare DAC and FW has been implementing the sub mission on agro forestry. देखो दोस्तों, सब मिशन ऑन एग्रो फॉरेस्ट्री के बारे में ज्यादा मैं बताया नहीं, सुबह की डेली न्यूज आप देख लीजिए आज का, उसमें हर्षित सर ने अच्छी तरह समझाया है। तो ये इंप्लीमेंट कौन करते हैं जो सब मिशन ऑन एग्रो फॉरेस्ट्री, ये department of agriculture cooperation farmers welfare करते हैं। बिल्कुल सही है स्टेटमेंट। सेकंड क्या है, sub mission is under the national mission for sustainable agriculture, ये मैंने आपको बता दिया। और ये national mission for sustainable agriculture किसके अंडर आता है, जो नेशनल एक्शन प्लान है हमारा क्लाइमेट चेंज के लिए जो बनाया है उसी के अंदर आता है। अब सेंट्रल सिल्क बोर्ड के बारे में, स्टैट्यूटरी बॉडी है बिल्कुल सही, एंड मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स के अंदर आता है, राइट। तो answer is option D, all are correct. Question number 4, consider the following statements regarding National Commission for Backward Classes which are correct. Video pause कीजिए और आंसर बताइए।
आई होप आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option B 3 only, statement 1 and 2 गलत है। तो दोस्तों national commission for backward classes से रिलेटेड न्यूज आया था आज। सुप्रीम कोर्ट ने सारे स्टेट्स को, गवर्नमेंट्स को पूछा है जो 50% से एबोव कुछ स्टेट्स रिजर्वेशन दे रहा है उसके बारे में न्यूज़ कवर किया था Harshit Dwivedi सर ने, जाके देख लीजिएगा रिलेटेड न्यूज़ जो है, इसलिए मैंने क्वेश्चन डाला है national commission for backward classes के बारे में। तो स्टेटमेंट 1 एंड 2 गलत है। देखो national commission for backward classes constitution amendment act 102, मतलब 102nd कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2018 से national commission for backward classes को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया था, राइट। तो ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, right. It has authority to examine complaints and welfare measures regarding the socially and educationally backward classes. Basically OBC की बात हो रही है, उनके कंप्लेंट्स को एग्जामिन करने के लिए, उनके वेलफेयर मेजर्स के लिए ये जो बॉडी है, एक जो कमीशन है national commission for backward classes, ये बनाया है। पहले एनसीबीसी जो है स्टैट्यूटरी बॉडी था under the ministry of social justice and empowerment, पर अभी जो है ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। और कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कराया गया इसके लिए? 102। Article 340 deals with the need to identify those social and educational backward classes. देखो ये कौन कौन सा कास्ट जो है सोशली एंड एजुकेशनली बैकवर्ड, इसको आइडेंटिफाई करना होता है, ये स्टेट गवर्नमेंट्स का या गवर्नमेंट का काम होता है। तो ये कौन सा आर्टिकल में लिखा हुआ है? आर्टिकल 340 में। और 102nd कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट से दो आर्टिकल इंसर्ट हो गया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। कौन कौन सा है? 338 ब्रेवो एंड 342 अल्फा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में यह बताइए 338 और 338 अल्फा किससे रिलेटेड है? इसमें क्या है? 338 बी एंड 342 अल्फा है। 338 और 338 अल्फा किससे रिलेटेड है? आप देखो स्ट्रक्चर ऑफ एनसीबीसी, एनसीबीसी का स्ट्रक्चर देख लीजिए। एक चेयरपर्सन है, एक वाइस चेयरपर्सन है एंड 3 अदर मेंबर्स है। अपॉइंट कौन करता है? President by warrant under his hand and seal. तो प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं इनको। अब conditions of service and tenure of office of chairperson, vice chairperson and other members is also determined by president. अब हमारा स्टेटमेंट देख लीजिए। स्टेटमेंट 1 क्या कह रहा है? एनसीबीसी से स्टैट्यूटरी बॉडी, बिल्कुल गलत है, स्टैट्यूटरी बॉडी था पर 102 अमेंडमेंट, 102 वाला अमेंडमेंट से इसको कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बना दिया। Ministry of minister of social justice and empowerment is the ex officio chairman of the commission. गलत है दोस्तों, minister of social justice and empowerment नहीं है, एक्चुअली अलग रहता है। और तीसरा क्या है? आर्टिकल 340 deals with the need to identify those, ये मैंने आपको अभी अभी बताया, ये भी सही है। तो answer is option B 3 only. Question number 5, which of the following government schemes are under the ministry of women and child development? Video pause कीजिए और आंसर बताइए।
आई होप आपने आंसर किया होगा। Now the answer is option D, all of the above. तीनों स्कीम्स जो है ministry of women and child development के अंदर आता है। दोस्तों सुबह की डेली न्यूज में हर्षित सर ने एक न्यूज कवर किया था जिसमें यह क्या कहा था कि ministry of women and child development ने एक अनाउंसमेंट किया है कि जितने भी schemes ministry of women and child development के अंदर था ना, सबको तीन अम्ब्रेला स्कीम्स के नीचे लाएंगे। मिनिस्ट्री का कहना यह है इस तरह करने से जितने भी स्कीम्स का इंप्लीमेंटेशन है इसमें ये ज़्यादा अच्छा होगा। आप आगे देखेंगे इसका इंप्लीमेंटेशन कैसे होगा, पर देखो आपके अनाउंसमेंट के हिसाब से मिशन पोषण, मिशन वात्सल्य और मिशन शक्ति के नीचे सारे स्कीम्स आएंगे। अब कैसे कैसे देखते हैं। अब देखो दोस्तों, सबसे पहले समझते हैं मिशन शक्ति है क्या। मिशन शक्ति वीमेन एम्पावरमेंट के लिए और प्रोटेक्शन ऑफ वीमेन के लिए लाया था। लेटेस्ट बजट में गवर्नमेंट ने 3109 करोड़ भी एलोकेट किया है मिशन शक्ति के लिए। अब ministry of women and child development के हिसाब से मिशन शक्ति के अंदर कौन कौन सा स्कीम्स लाएंगे? वन स्टॉप सेंटर, महिला पुलिस वॉलंटियर, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, वीमेन्स हेल्पलाइन, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। ठीक है, इतना लाएंगे मिशन शक्ति के अंदर। अब देखो मिशन पोषण के अंदर मिनिस्ट्री का कहना यह है कि पोषण अभियान और सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन प्रोग्राम जो पहले था, ये दोनों अब मिशन पोषण के अंदर लाएंगे, राइट। अब मिशन पोषण नाम से आपको पता चल गया होगा क्या है। देखो government integrated child development service जो आईसीडीएस है, जिससे, जिसके नीचे आंगनवाड़ी वगैरह है, इसके थ्रू लैक्टेटिंग मदर्स को, प्रेग्नेंट वीमेन को, छोटे-छोटे बच्चे जो पाँच साल के नीचे हैं, ये सबको न्यूट्रिएंट फूड प्रोवाइड करते हैं। यह है मिशन पोषण जो है दोस्तों। तो मिशन पोषण में पोषण अभियान और सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन प्रोग्राम वगैरह इसके अंदर लाएंगे। लेटेस्ट बजट में कितना पैसा एलोकेट किया? 20,105 करोड़ एलोकेट किया है। मिशन वात्सल्य क्या है? देखो child welfare services, child protection services, तो बेसिकली चाइल्ड से रिलेटेड है, ये विमेन से नहीं चाइल्ड से रिलेटेड मिशन वात्सल्य। अब लेटेस्ट बजट में 900 करोड़ एलोकेट किया मिशन वात्सल्य के लिए, वही लिखा है इधर भी। अब देखो हमारे स्टेटमेंट्स में देखिए आप लोग, मिशन शक्ति, मिशन पोषण, मिशन वात्सल्य, तो तीनों जो है ministry of women and child development के अंदर आता है। All of the above is the answer. तो मेरा मतलब यह था दोस्तों कि आपको समझाना मिशन शक्ति के नीचे, मिशन पोषण के नीचे, मिशन वात्सल्य के नीचे women and child development ministry ने जितनी स्कीम्स लाया है उसके बारे में बताना। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आप वीमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट के ऑफिशियल साइट में जाके देखेंगे से आपको पता चलेगा कितने स्कीम्स हैं women and child development ministry के अंदर जो इन तीन अम्ब्रेला स्कीम्स के नीचे लाया है, राइट। तो दोस्तों हमारे डेली फाइव Mock Questions इधर खत्म हो रहा है। कल एक क्वेश्चन पूछा था, which of the following pair is wrongly matched? Answer is option C, Victoria Memorial Goa में नहीं है, ये है कोलकाता में।
आज का क्वेश्चन देख लीजिए, which of the following is not a constitutional body. चारों में से कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी कौन सा नहीं है? इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। तो ये वीडियो मैं इधर बंद कर रहा हूँ दोस्तों। आई होप आप लोगों को कुछ सब सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आए तो मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हो, लाइक एंड कमेंट के बिना मत जाइएगा दोस्तों। आप जितना लाइक एंड कमेंट करोगे उतना यूट्यूब हमारे वीडियोस को रिकमेंड करेंगे, इस तरह हमारी व्यूवरशिप बढ़ेंगे। आप ही लोग हमारी व्यूवरशिप, व्यूवरशिप बढ़ा सकते हो, मैक्सिमम कोशिश कीजिएगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। हमारे चैनल द्वारा बनाया गया सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन, सारे पीपीटीज की पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। तो thank you for watching, bye bye, have a nice day.